हेलो फेंज, आज मैं आपको मॉंस्टर ये 2014 की Korean Thriller मुवे एक्स्प्रेंग करने वालो ये एक Serial Killer से Revenge लेने की एक स्टोरी है इसमें ज़्यादा कुछ spoiler ना देत हुए, डारेक्ली स्टार्ट करते है मुवे स्टार्ट होती है और हमें boxon दिखाई गई है ये एक बाजार में सबजिया सेल करती है boxon दरह स्टूपिड होती है और भोली भी होती है abnormal की तरह ही ये character हमें दिखाई गया है इसे बहुत सारी चीज़े समझ में ने आती है ये जब छोटी थी तब इसकी mother ने इसे गिरा दिया था इसकी वज़े से ऐसी हो गई है इसकी grandmother थी पर ये भी इसको छोड़ कर चली गई है इसकी grandmother हमें heaven से बाते करते हुए दिखती है और कहती है कि मैं तुम्हारे लिए वरी करती हूँ boxon सबजिया सेल करती है और अपनी जो little sister है इसके education के लिए पैसे वेगरा इकटा करती है इसके बाद नेक सेन में हमें एक सांग दिखाया गया है वो एक बड़े businessman की यहाँ meeting के लिए आया हो ओता है यह जो businessman होता है यह उससे कहता है कि मुझे एक triple हो चुका है मेरे जो factory थी वहाँ एक worker काम करती थी factory में उसे कम पैसे मिल रहे थे इसलिए उसने strike की बहुत सारे लोगों को बढ़ गया मैं उससे समझा रहा था पर वो मान ने रही थी तो जारा जहापर मैंने उसे मार दिया उसने record कर लिया था अब यह recording मुझे दिखा कर रहे मुझे blackmail कर रही है 300,000 डॉलर से मांग रही होती है इससांग जो होता है इसके financial situation अच्छी नहीं होती इसके wife को एक बार में काम करना पढ़ रहा होता है इससे 300,000 डॉलर सुनकर बहुत यालग लगता है बिजनेसमेन फिर इससांग को कहता है यह जो पैसे है यह उस लड़िये को जाकर दे कर आओ मैं इन पैसो को लेकर किसी को भी ट्रस नहीं कर सकता इससांग भी इस काम के लिए रेडियो जाता है पर इस पैसो से अपने जो लोन उसने लिए होते है यह वो पे कर देता है अब हमें इकसां का एक बचपन का सीन दिखाया गया है यह घर के ऊपर के स्टोरेज रूम में बिठा हूँ है अपने फादर से डर कर वहाँ हो है उसके फादर ने उसे बहुत मारा है वहाँ फिर उसका छोटा प्रदर आता है उसे पुछता है क्या तुम चाहते हो कि मैं उसे मार दू क्या फिर तुम मेरे साथ खेलोगे इकसान उसे बहाँ से निकल जाने के लिए बोलता है उसे थोटा सा भी सीरेस नहीं लेता थोड़े टाइम बाद इकसान अपने फादर की स्क्रीम सुनता है यह उसका छोटा प्रदर था इसने उसके फादर को मार डाला था अब नेक सीन में हमें टीसू दिखाए चाता है यह इकसान का ही छोटा प्रदर है यह हमें रात में माती के पॉर्ट्स बनाता हो दिखता है इसके शरीर पर बह। सारे टाटू इसने बना हुए होते है टाटू बनाते हुए खुर निकलता है पर यह कुछ फील नहीं करता अब नेक सिर्सेंड में हमें फिर से बॉक्स हो उसके बाजार में दिखाई कही है जिस स्पोर्ट फे सब्जिया अस टिया करती है ये spot किसी और का है जिसका है spot है इसने कुछ आदमे भेज़े होते है ये spot खाली करवाने के लिए ये वहाँ से जाने रहे होती है ये सबको कही थी है कि ये मेरी ग्रैंड मा का था ये मुझे मरने से पहले देखर कही थी मैं नहीं छोड़ सकती ये अपना spot नहीं छोड़ रहे होती तो एक आदमी इसे उठाता है और बाहर भेटता है ये भागते भागते आती है एक सबजी रही थी है और इसके सर पर फोड़ देती है जब शाम हो जाती है तब उसकी छोटी सिस्टर स्कूल से आ रहे होती है और ये दोनों हिल पर मिलती है उसकी छोटी सिस्टर उसे मलम पटी करती है और समझाती है कि ये हमारा spot नहीं है ये जो land है एक्चुल में दुसरा कोई own करता है तुम्हें इनके पीछे नहीं लगना चाहिए पर बॉक्सों नहीं पता है कि ये stupid है तो इससे ये समझ में नहीं आता अपना जो logic कहता है कि ग्रैंड मदर ने मुझे लैंड दी है इससे पर वो अडी रहती है अब नेक्सिन में हम दिखता है ये इकसान अपने बदर टीसु को कॉल करता है टीसु कहता है कि बहुत समय बात तुने मुझे कॉल किया है इकसान उसे एक बार में बुला रहा होता है ये दोनों फिर वहां मिलते है इकसान टीसु से कहता है कि एक लड़खी है जो हमें blackmail कर रही थी इससे तुम्हें मारना है ये job उसे देना चाहता है टीसु कहता है कि ये बात साल गुजर चुगे तुमने अपना phone वेगरा सब कुछ बदल दिया था और अचनक तुम मुझे contact कर रहे हो इकसान कहता है कि मैं बहुत ही sorry हूँ जाने तो ये काम तुम मत करो जिस बार में बेठे हुए होते है यहाँ कुछ customer होते है जो बहुत ही loud होते है इकसान को इस से तगलिफ हो रही होती है तो बहुत ही जोर से टीसु कहता है कि ये कौन bastard है जो इतनी जोर से बात कर रहे है जो आदमी जोर से बात कर रहा होता है वो अब यहाँ आ जाता है वो टीसू के उपर हाथ रखता है तो टीसू उस पर बहुत इचिर जाता है चॉप स्टिक्स लेता है और इसके गले में डाल कर इसका मर्डर कर देता है इस आदमी के साथ जो भी सब लड़किया होती है इनको भी वो मार देता है जैसे कुछ भी ने हुआ इस तरह से अपने ब्रजर से बात करने लग जाता है वो कहता है कि मदर केसी है अपने मदर के लिए एक सांग को कुछ पैसे हो देता है मदर के विटामिन्स के लिए ये पैसे उसे देता है इसके बाद हमारा next man character नानी दिखाई गई है नानी के घर पर उसके landlord आती है वो कहती है कि तुम्हारे sister कहा है नानी और उसके sister ने बहुत दिनों से अपना रेंड पेनी किया है ये लॉंडर उसे कहती है कि अगर तुने पेनी किया तो मैं तुम दोनों के घर से बाहर निकाल दूँगी नानी केती है कि मेरे sister अब घर पर नहीं है थोड़ी देर बाद उसे आने के लिए केती है जब एगर में आती है तो उसके sister वही होती है अंदर जाकर अपने sister को ये सब वो बता देती है sister उसे पुछती है कि तुमारे तीन विचेश क्या है मुझे बताओ नानी केती है कि मुझे अपना डॉक जाईए और एक अपने घर में तुमारे साथ मुझे रहना है नानी की sister बोलती है कि ये सब सच हो सकता है एक्च्छल में जो sister ये ही business man को blackmail कर रही थी अब business man 300,000 डॉलर्स इसे देने वाला है तो इसे हो घर वेगरा buy कर सकती है अब थोड़े दिर बाद फिर से दर्वाजा खटकर आया जाता है और इस बार यहाँ tissue होता है tissue से बोलता है कि तुमने जिस phone से record किया था वो phone मुझे चाहिए नानी की sister कहती है कि पहले तुम मुझे पैसे दो यह कहता है कि मेरे पास पैसे नहीं है यह दर्वाजा बन करने वाली होती है tissue से कहता है अगर तुमने यह दर्वाजा बन कर दिया तो मैं तुम्हें मार दूँगा पहले भी business man ने कुछ आदमियों को भेज कर इसे डरानी की कोशिश की थी पर यह डरी नहीं थी इस बार भी उसे वैसे ही लगता है और दोर बन कर लेता है tissue बहुत ही fit और intelligent होता है यह दीवार कुद कर अंदर आ जाता है नानी अंदर के रूम में बरतर मांज रही होती है तभी इसके कुछ आवाजे सुनाई देती है यह जब दर्वाजा कुलती है तो tissue उसके सामने होता है इसकी sister को उसने मार दिया है उसकी dead body इसे दिखती है यह scene खतम हो जाता है रात में tissue drive कर रहा है यह हमें दिखता है उसके brother का call आया होता है यह अपने brother को बुचता है यह जो सब पैसे थे इसका तुमने क्या क्या था अपने financial situation brother उसको समझाता है वो कहता है कि मेरे पास कोई option नहीं था tissue कहता है कि तुमारी वज़े से सब मैस हो चुकी है यह फिर घर आता है नानी को भी घर लिकर आता है एक wine की bottle निकालता है और से glass में बरता है वो कहता है कि अब हमें एक game खेलेंगे जब तक मैं bottle खतम नहीं कर देता तब तब मैं यहीं रुकूँगा और तुम यहां से भागोगी अगर तुमने किसी से help ली तुम्हें उन्हें भी मार दूँगा तुम अगर छुपगी और मैं अगर तुम्हें ढोडनी पाया तो तुम बच जाओगी यह फिर glass पूर करता है और नानी भागने लग जाती है अब नेक्सिन में हमें फिर से बॉक्सोन और उसकी सिस्टर दिखाई गई है बॉक्सोन आज बहुत ही दुखी होती है क्योंकि उसका spot up जाने वाला है बॉक्सोन की सिस्टरों से कही थी है कि आप मैं बहुत पढ़ने वाली हूँ हायर एजुकेशन के लिए मैं सिवाल में जाऊंगे वहां में अच्छे से डिग्री लोंगे और हम दोनों अच्छे से रह सकेंगे हम पूर है इसलिए हमें सब तकलिफ देते हैं बहुत जादा पैसे कमाऊंगे और हम रिच हो जाएंगे बॉक्सोन केती कि तुम चली जाओगी तो मैं आकेली बड़ जाओगी मैं भी तुम्हारे साथ आओँगी फ्लोर सीव करूँगी, खाना पकाओँगी, कुछ भी करूँगी पर तुम्हारे साथ ही रहूँगी उसके सिस्टर कहती है कि यह पॉसिबल नहीं हो पाएगा पर बॉक्सोन सुनी नहीं रही होती इस पर इन दोनों में एक हेल्दी फाइट हो जाती है यह दोनों फिर हसने लग जाते है और यह दूसरे को हग करते है भाकते भाकते नानी इनके घर आ जाती है इसे ये सब question पुछते कि तुम्हारा घर का है तुम्हारे parents का है पर एक कुछ ये बोलने रही होती इसे डिनर देते है बाद में नानी कहती कि इसकी sister है अब इसे ढूडने वाली होती है राद में नानी इनके साथ ही सोती है एक दिन जब सुबा होती है तो boxon की sister नानी को city में लेकर जाने वाली होती है ये सब जाने के लीए निकलते है पर boxon की sister अपना gym का क्लोट भूल जाती है वो boxon को घर जाने के लिए बोलती है और फटक से उसे लाने के लिए कहती है जब रस्ते से जा रहे होते है बहुत जादा फॉग वहा होता है इस फॉग में ही नानी को टीसून दिखता है यह फिर भागने लग जाती है बॉक्सून के सिस्टर नानी को डिफेंट करती है इसलिए टीसून उसका गलाद आवाता है बॉक्सून जब जिम के कबड़े लेकर आती है तब देखती है कि वहाँ कोई भी नहीं है उसे जंगल में से आवाजे आती है वहाँ भागते भागते चाती है टीसून उसके सिस्टर को मारने वाला होता है तब एक पत्थर लेती उसके सर में डाल देती है अपनी सिस्टर को लेकर भागते भागते एक फिल्ड में आ जाती है वहाँ उसे नीचे रख दिती है कि अभी मैं हेल्प लेकर आती हूँ वह पुलिस को कॉल लगाने वाली होती है वक्सुन को लगता है कि डिसुन मर चुका है जो पुलिस को कॉल करने के लिए जाती है और वो आपस आती है तो उसकी सिस्टर वहाँ नहीं होती डिसुन ने उसकी सिस्टर को ढून लिया होता है नेक्सिन में हमें दिखता है कि एक सांग एक गैंग्स्टर के पास आया हुआ होता है उसे एक आदमी चाहिए होता है एक सांग अपने बदर टीसू को बहुत ही हिट करता है और उसे उसे मारना है इसके सुपारी देने के लिए इस गैंग्स्टर के पास हो आया होता है यह गैंग्स्टर फिर एक आदमी उसे देता है कि इसे उसके घर लेकर जाओ यह उसे मार देगा वॉक्स्टोन के वार पर पुलिस आती है वो बहुत ही रो रही होती है कि उसकी sister उसे मिलनी रही वो जब situation थी यह सब उसे पता थी है यह stupid लगती है तो police इस पर believe नहीं करती है यह बोलने बोलने में यह भी कहती है कि उन दोनों की fight हो चुकी थी पुलिसों से कहती है जनरली ऐसे ही होता है कि fight होने पर यह खुद ही चले चाते है तो मैरी sister भी खुझ से ही चली गई होगी इस पर believe नहीं करते होए वहाँ से चले जाते है अब एक सांग टीसू के पास आजाता है एक सांग टीसू से पुछता है कि यह phone का है टीसू कहता है कि वह मर चुकी है पर उसका phone मेरे पास नहीं है जो उसकी चोटी sister यानी की नानी के बारे में बताता है कि वह भाग गई है इसका brother इस पर छिर जाता है कि यह वही phone थो important था और एक चोटी लड़की अगर किसी को भी कुछ भी बता देगी तो हम सब trouble में आ सकते है टीसू कहता है कोई problem नहीं होगा मैं उसे मार दूँगा इकसांग ने जिस आदमी को टीसू को मारने के लिए लाया होता है इसकी आवाज टीसू सुन लेता है यह आदमी और टीसू इन दोन में बहुत ही fight होती है इस टीसू पर बहुत ही भारिक बन रहा होता है तो इकसांग को लगता है कि अब टीसू मरी जाएगा पर बाहर आ जाता है अपनी गाडी के पास आकर weight करने लग जाता है थोड़ी देर बाद तीसू उस आदमी को मार कर बाहर आता है इक सान चाकू लेता है उस पर चलाने वाला होता है टीसू वो रोक लेता है टीसू एक सेकंड सोचता है और बोलता है कि जाने तो यानि कि वो अपने ब्रदर को नहीं मारने वाला वो कहता है कि चलो मदर के बाज जाते है कुछ खाना का कराते है इनकी मदर का एक रेस्टारन उड़ता है और वहाँ अब ये सब खाना का रहे हैं अपनी मदर को उसके वैटमिन्स के लिए ज़रा पैसे भी वो दे देता है इनको और एक छोटा प्रदर होता है कि इसकी पड़ाई कैसी चल रही है टीसू के मदर उसके छोटे ब्रदर के लिए बहुत ही प्राउट होती है यह लोयर बनने वाला होता है टीसू ने अपने ब्रदर के लिए भी अच्छा सा एक मोबाईल आया हुआ होता है यह डिनेर फिर सीरियस हो जाता है टीसू अपने मदर से कहता है कि क्या तुम्हें याद है कि जब मैं छोटा था तीन दिनों के लिए तुम मुझे एक कमरे में बन करकर रखती थी मैंने चोरी की है इसा तुम्हें लगता था यह पैसे हमेशा एक सांग नहीं लिये थे यह कहकर फिर टीसू वहाँ से चला जाता है नेक्सिन में हमें दिखता है कि बॉक्सून एक ओल लेडी के पास आई हुई है बॉक्सू के लगता है कि इसमें जरा पावर है और उसकी सिस्टर का है इसकी लोगेशन उसे बढ़ा सकती है यह लेडी फिर एक जगा पर पॉइंट करती है यह वोट्स में से घूमती है इसकी सिस्टर उसे कहीं भी नहीं मिलती रात में इसे सबना आता है इसमें इसकी सिस्टर उसे पता रही है कि हो मर चुकी है नानी फी घर आ जाती है Bockson उसे पुछती है मेरी सिस्टर का है यह आदमी कुन था जो तुम्हे मारना जाता था उसकी सिस्टर उसे मिलने रही तो Bockson रोएने लग जाती है यह लैट की फिर कहीती है कि मेरी भी सिस्टर को इसने मार दिया है यह उसके घर पर मुझे लेकर गया था मैं वहाँ से भाग कर यहाई थी बॉक्सोन कहती कि मुझे उसके घर लेकर चलो बॉक्सोन उस ओल लेडी के पास आती है उसे पोईजन लेती है इस ओल लेडी ने अपने ही पती को इस पोईजन से मार दिया होता है बॉक्सोन फिर चाखु से प्रैक्टिस करती है कि टीसून को कैसे मार सकती है ये दोनों वूर्स में जाते है और नानी को कुछ लोकेशन समझ में ने आ रहे होती है बॉक्सोन उस पर चीर जाती है वो से बहुत मारती है थोड़ी देर बाद इसे ही बुरा लगने लग जाता है कहती है कि मैं बहुत ही सौरी हूँ मुझे तुम्हें नहीं माना चाहिए था नानी भी रोने लग जाती है और एक दूसरे खोक करती है ये फिर थोड़ी देर बाद टीसू का घर होता है ये डोन लेते है नारी घर के बाहर ही बैटती है टीसू अगर आ गया तो इसके खबर देने का कामबू करने वाली होती है बॉक्सून फिर बेस्मेंट में आती है यहाँ बहुत सारे माती के पॉट्स बनाए होते है एक्चुल में टीसू जब किसे को मार देता है तब उसको जला कर उसकी एशेस से यह माटी के पॉट्स बना देता है बॉक्सून के सिस्टर के साथ भी इसना यही किया होता है यहाँ बहुत सारे पॉट्स हमें दिखते है और इस पॉट्स के पास नाम होते है यानि इन सब लोग को इसने मार दिया है बॉक्सुन की सिस्टर का पॉट भी यहां वो दिखती है जब वे बैसमेंट में होती है तब ही टीसुन आ जाता है नारी फिर खेड़के से आवाज लगाती है बॉक्सुन ने जो पॉजन लाया होता है ये टीसुन के पानी वो मिला देती है और घर में ही छुप जाती है टीसुन घर में आता है थोड़ी आवाज वसे सुनाई देती है खेड़के से देखता है तो नारी को स्पॉट कर लेता है नारी भागती है जंगल में छुप जाती है पर उसे पगड़ी लेता है वो उसे घर लेकर आता है और बर्नर में रख देता है उसे अब जलाने वाला आता है नारी के थी है कि फ्लीज मुझे मन मारो जो फोन तुमें चाहिए इसकी लोकेशन मुझे पता है नारी और टीसुन फिर दोनों गाड़ी में बेटते है नारी एक पेपर पर लोकेशन लिखती है और बॉक्सुन के लिए पीछे छोड़ कर जाती है बॉक्सुन को भी लोकेशन मिल जाती है टीसुन और नारी दोनों स्टेशन पर आती है वहाँ से जो फोन होता है एक लोकर से वो निकाल लेती है वहाँ भी बॉक्सुन आ जाती है इसके जो सब पैसे होती है यह टैक्सी वाला ले लता है टीसुन नानी को ले जा रहा है ये बॉक्सुन को दिखता है टीसुन ने अपने ब्रदर को भी यहाँ भूला होता है टीसुन को अपने ब्रदर के साथ अब लंच करना होता है उसका ब्रदर उससे फोन ले लेता है और कहता है कि आज में नहीं कर सकता आज जरा मुझे एक्स्टा गाम है ठीसुन उसे बहुत इंसेस करता है फिर ही उसे मना कर देता है ठीसुन बहुत इचिर जाता है और इसके कार का काज जोता है वो फोर देता है ये दोनों प्रदर्स अब जब फाइट करें तो नानी वहाँ से भाग जाती है और बॉक्सुन के पास आजाती है बॉक्सुन और ये दोनों भागने लग जाते है ठीसुन भी इसके बीचे भागता है ये कुछ सोल्जर से हेल्प मागते है पर ठीसुन इन सब को मार देता है एक्सान के बास जो मोबाईल है इसे वो डाटा निकालता है और ये देखता है कि इस मोबाइल पर क्या है इस मोबाइल में जो बिजनेसमैन था इसने नारी को सिस्टर को बहुत मारा था इसकी वीडियो होती है ये फिर बिजनेसमैन को कॉल लगाता है ये इसे भी प्रैकमेल करने वाला होता है टीशो से नारी और बॉक्सोन ये दोनों पीचा चुड़वाती है और अब स्ट्रीट पे रोती है इन्हें बहुत ही भुग लगी होती है ये पर इनके पास पैसे नहीं होती है भुग लगकर एक सुन बैट जाती है वो कहती कि अब मैं नहीं चल सकती है नारी फिर कहती है कि यही रुको मैं कुछ खाने के लिए लाती हूँ नारी फिर आके जाती है एक होटेल से एक पॉट चुरायती है और बॉक्सोन के पास आ जाती है बॉक्सोंलों से कही भी नहीं मिलती ये दोनों 는데요 एक दुसरे को डोंडने पाथी तो ये बहुत इस्टरब हो जाती है थोड़ी देर बाद फिर एक दुसरे को जो जो डोंड लेती है ये कहती है कि तुम कहाट चली गयी थी एक दूसरे को हग कर दिया और रोने लग जाती है फिर से कभी भी ऐसा नहीं होगा एक दूसरे से वादा कर दिया अब नेक्सिन में हमें एकसान दिखता है उसे गैंस्टर को कॉल आया हुआ है यह अपने मदर की रेस्टोरन में इस गैंस्टर से मिलता है गैंग्स्रों से कहता है कि एक आदमी को तुम मुझसे लेकर गई थे इस आदमी का क्या हुआ जो भी सब situation हुई है यह इकसान उसे बता देता है उसे वो help मांगता है अब टीसू को मारने के लिए गैंग्स्रों से help करने वाला होता है इसके बद बॉक्स्रों और नारी दोनों खाना खाते है बॉक्स्रों नारी से बुशती है कि क्या तुम मेरे साथ रहोगी मैं तुम्हें सिस्टर की तरह ठीट करूँगी मैं तुम्हारा खयाल रखोंगी तुम्हें स्कूल में भी वेजूँगी नारी इस पर कुछ भी नहीं भूलती इक सांग फिर टीसू को कौल लगाता है उसे कहता है ये खाना खाना के लिए रेस्टानर में आ जाओ खाना खाने के बाद बॉक्सोन और नारी फेसे स्टीट से चल रहे होते है रहे उसे फेसे टीसून दिखता है पर इस बार ये पुलिस स्टेशन के पास ही होते है ये पुलिस स्टेशन में गुच जाते है बॉक्सोन टॉलेट के लिए जाती है तब ये नारी को टीसून लेकर जाता है ये उसका अंकल है ऐसा केकर पुलिस को चला गया होता है बुक सुन भाहा थी तो इंक्वारी करती ही कि नारी कहा है पुलिस ओफिसर इसे पता दे देता है उससे कहता है कि यहाँ तुम्हें जाना है यहाँ तुम्हारी सिस्टर है इसके बाद टीसुन अपने मदर की रेस्टार्म में आ चुका है टीसू की मदर को भी पता है कि अब इसे सब लोग मार देने वाले है टीसू की मदर उसे कही थी कि तुम जब चोटे थे तब तुम्हें हमारे डोर पर कोई छोड़का चला गया था मेरे हज्मन ने मुझे पताया था कि मैं तुम्हें नहीं रह सकती पर मैंने बहुत ही जित की थी मुझे सब मेरी फ्रेंस कहे दी थी कि ये गलत है इस बच्चे को रखना सही नहीं है पर मैं मेरी जित पर अड़ी रही थी पर मुझे क्या मालूम था कि तुम ऐसे निकलोगे ये सीरियल गिलर है तो इसकी मदर भी इसे हिट करती है वो टीसू का कहती है कि तुम अजीब हो इसी वज़े से तुमारी मदर भी तुमें छोड़ कर चली गई थी टीसू के पीछे जो गैंस्टर होते वो बेटे हुए होते और वो कुछ आवाज नहीं कर रहे होते टीसू ये नोटिस करता है मदर से किता है इतने शांती से कैसे खाना खा सकते है ये फिर उटता है और ये गैंस्टर उसे मारने वाले होते है पर ये ही सब लोगों को मार देता है टीसू की मदर एक सेगन में अपनी टोन चेंज कर लेती है वो कहती ही कि टीसू बहुत ही अच्छा है तो पनी फैमिली के बहुत ही खयाल रखता है टीसू असने लग जाता है कि उसने अभी इसे फिर से माफ कर दिया है जिस गैंगस्टर को टीसू ने अभी मारा था इसमें से एक जिन्दा है वो एक बड़ी सी बॉटल लेता है और टी है टक्सी में बैट जाती है तैक्सी वाले को समझ जाता है इसके पास से नहीरी इसंगे निहींख जाता है Maaक 張ृण फाइट हो रही होती है, तब ही Tissue आ जाता है, जो गैंसर जिन्दा था, उसे हो मार देता है, ये सब उसे बहुत ही डर जाते है ये उसे कहते हैं कि स्माइल कर तो, ये लगता है कि Tissue अब इन्हें फिर से माफ कर देगा, पर इस बार इसा नहीं होता ये इन दोनों को मार देता है बॉकसों टैक्सी से भागते भागते इस रेस्टोर्राट में आ जाती है टीसो का ध्यानने होता तो बॉकसों एक बड़ी सी नाइफ लेती है और इसके पेट में डाल देती है टीसो नारी को मारने वाला था उसका गलाग उट रहा था, तो नारी अब उटने रही बॉक्सोन नारी के पास आ जाती है, उसे लगता है कि मर गई है और वहां रोने लग जाती है टीसू फिर अपने पेट से चाकु निकालता है और उट जाता है इन दोनों में fight होती है वॉक्सवन अब बहुत ज़्यादा चीड़ गही होती है एक चेर से टिसू के सर पर डालती है टिसू जब गिर जाता है तो गला घटकर उसे माद देती है जब में फिर से नारी के पास आती है उसे गले लगाती है नारी को फिर होश आ जाता है बॉक्सोन रोने लग जाती है ये फिर एक दोनों को हक करते है नारी उसे कहती है कि हम तुम्हारे साथ ही रहूंगी ये दोनों एक दूसरे को I love you कहते है वहाँ फिर वो बिजनेस में आता है जो फोन उसे चाहिए था ये फोन ने उसे दे दे थे इस इशो को वो जादा बढ़ाने ने चाहते है अब नारी स्कूल में जाती है और बॉक्सोन फिर से अपना काम करती है नारी जब स्कूल से वापस आती है तो बॉक्सोन के पास बहुत सारे पैसे होते है बॉक्सोन के दिये कि एक आदमी ने मुझे दिये है यह बहुत सारे पैसे होते है तो इनकी जो financial problem है यह भी अब solve हो चुकी है अब end grade troll होते है और यह पैसे उसे कहा से मिले थे यह पता चलता है बॉक्सोन का जो spot था यह किसे अलग आदमी के था यह छोड़ने रही थी इसे trouble हो रहा था तो इसका ओनर उसके पास आया था इसने बॉक्सोन को बहुत सारे पैसे दिये और कहा कि आप यह जगा खाली कर दे पर बॉक्सोन उसका मानी नहीं इन दोनों में fight होगी और फिर से सबजी उसने उसके सर पर मार दी यह owner भी इसके लिए कुछ भी नहीं कर पाया यह पैसे भी बॉक्सोन लेकर चली गई होती है यही movie खतम हो जाती है आज मैंने यह serial killer thriller movie explain की थी ऐसे और कोई murder mystery thriller या psychological thriller ऐसी कुछ movie होगी तो please मुझे comment में suggest कीजिए अगर आपको यह video अच्छा लगा होगा तो please इस वीडियो को like कर दीजेगा मैं बहुत सारी movies लेकर आता रहता हो तो please इस चैनल को subscribe कर दीजे और बेल नोटफेशन आइकोन बेदाबाना मत भूले यहनि कि आप सब को बहुत सारी movies मिलती रहे हम फिस से मिलेंगे और एक नहीं movie साथ अब तक के लिए और आप अपने आपका खैल रखिये